Hey everyone, I hope कि आप सब लोग घर पर सेफ है। जैसा कि तुमको पता है कि तुम्हारे टर्म वन और टर्म टू का सिलेबस आ गया है, तो बेसिकली इस वीडियो में मैं तुम्हें वही सब बता रहा हूँ। एक चीज़ दिमाग में बैठा लेना, जो तुम्हारे सीनियर्स ने लास्ट ईयर पढ़ा था वही सिलेबस तुम्हें इस साल पढ़ना होगा। जो लास्ट ईयर का जितना Reduced Syllabus वगैरह था वो सब एक एक पीडीएफ की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो इस पूरे वीडियो को देखने के बाद तुम उसे जाके चेकआउट कर सकते हो। एंड बेसिकली मैं अभी तुम्हें टेंथ के बारे में बताऊंगा एंड सेम कुछ इसी तरह की वीडियो मैं नाइन्थ के लिए भी जल्द से जल्द ले आऊँगा। तो जल्दी से यार स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मैथ्स की। तो थोड़ा सा यहाँ पे जो CBSE का मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है उसे समझ लो। टर्म वन में ना यार जो नंबर सिस्टम वाला यूनिट है वो छः मार्क्स तुम्हारा कैरी करेगा और इसमें बेसिकली एक ही चैप्टर है रियल नंबर, मीन्स इससे छः मार्क्स के क्वेश्चन आ रहे होंगे। और जो नेक्स्ट यूनिट है वो है अलजेब्रा, जो इस पूरे टर्म में सबसे ज़्यादा मार्क्स कैरी कर रहा है, टेन मार्क्स का। इसमें बेसिकली तुम्हारा polynomials and pair of linear equation in two variables आएगा। फिर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री वाले सेक्शन और ज्योमेट्री वाला सेक्शन दोनों भी छः मार्क्स कैरी करेगा। और इसमें जो चैप्टर की प्रैक्टिस तुम्हें करनी है वो है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री एंड ट्रायंगल्स। फिर ट्रिग्नोमेट्री वाले सेक्शन से तुम्हारा एक चैप्टर आएगा इंट्रो टू ट्रिग्नोमेट्री, जो बेसिकली पाँच मार्क्स कैरी करेगा। एंड फिर एक यूनिट है मेंसुरेशन नाम का, जिसमें तुमको एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स ये फेस करना होगा। लास्ट में स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी के सेक्शन में टर्म वन में तुम्हें प्रोबेबिलिटी पे ध्यान देना है। मेंसुरेशन चार मार्क्स का आ रहा होगा एंड स्टैट्स वगैरह तीन मार्क्स का। तो इस तरह से ओवरऑल टोटल टर्म वन में चालीस मार्क्स का आएगा। दस मार्क्स तुम्हारा इंटरनल असेसमेंट है एंड बिल्कुल भी ये दस मार्क्स जाने मत देना, सिक्योर करके रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब यार बेसिकली जो तुम्हारा टर्म वन है ना, इसमें रियल नंबर और पॉलिनोमियल बहुत स्कोरिंग है, तो तुम इसमें सक्सेस कर सकते हो। देन तुम्हारे नौ मार्क्स पक्के हो जाएंगे। अब एक चीज़ मुझे बहुत शॉकिंग लगी कि ये जो ट्रायंगल्स वाला चैप्टर है ये मोस्टली सब्जेक्टिव में आना चाहिए था, बट इसको डाल दिया गया ऑब्जेक्टिव में। क्यों सब्जेक्टिव में आना चाहिए था? क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा थ्योरम्स, बहुत ज़्यादा प्रूफ करने वाले क्वेश्चन है। कहीं ना कहीं ये तुम्हारे लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। अब देखो ये जो ट्रायंगल्स, ट्रिग्नोमेट्री और एरिया वाला चैप्टर है ना, इनके तो फार्मूलाज को रट ही लेना, मैं तो कहता हूँ रट लेना, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन डायरेक्ट फार्मूला वाले ही उठ के आ सकते हैं। एंड प्रोबेबिलिटी में तो तुम्हें वो कार्ड्स और डाइस के प्रोबेबिलिटी निकालने वाले मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आ जाएंगे। कोऑर्डिनेट में प्लेन्स वाले क्वेश्चंस अच्छे से कर लेना, लीनियर में तो तुम्हें डायरेक्ट क्वेश्चन मिल जाएगा। अगर तुम स्पीडली क्वेश्चन सॉल्व करने की प्रैक्टिस करोगे तो बन जाएगा। अब ये बात हो गई टर्म वन की। अगर बात करें टर्म टू की, तो यहाँ हमें थोड़ी सी मेहनत लगने वाली है, क्योंकि यहाँ भी अलजेब्रा का वेटेज टेन मार्क्स का है और अलजेब्रा में दो चैप्टर को डाला गया है, quadratic equation and arithmetic progression. Quadratic में दो फार्मूला है पर लॉजिक बहुत ज़्यादा है, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में फार्मूला ज़्यादा है, लॉजिक कम है, तो इनकी प्रैक्टिस तुम्हें ऑब्वियसली अच्छे से करनी होगी। ज्योमेट्री सेक्शन में टर्म टू में नौ मार्क्स का वेटेज है, दो चैप्टर है तुम्हारे पास, पहला है सर्कल्स और दूसरा है कंस्ट्रक्शन। ये तो तुम लोग प्रैक्टिस कर लोगे, पर जो सर्कल्स वाला पार्ट है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें दो मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम दिए हुए हैं जिनको अच्छे से तुम्हें करना होगा। फिर ट्रिग्नोमेट्री के यूनिट में सात मार्क्स का वेटेज है, यहाँ एक चैप्टर तुम्हें मिल जाएगा एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। इस चैप्टर के लिए बेसिकली तुम्हें पूरे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ और ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल अच्छे से आना चाहिए, नहीं तो ये चैप्टर बहुत परेशानी देगा।
नेक्स्ट है मेंसुरेशन, इसमें छः मार्क्स का बस वेटेज है, बट इसमें सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम है और इस बार का जो चैप्टर है फॉर्मूला के साथ लॉजिक भी मांग रहा है, तो इसको सॉल्व करते वक्त दिमाग को खुला रख लेना। लास्ट स्टेट्स वाले सेक्शन में आठ मार्क्स का वेट है, बट इसमें तुम्हें मीन मीडियन मोड एंड निकालने को आएगा, जो अगेन मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, I know तुम एक्सपर्ट हो, तुम कर लोगे। तो यहाँ तुम्हारे मैथ्स का मैंने सब चीज़ तुम्हें बता दिया है। एंड यार बार बार कह रहा हूँ, इंटरनल्स को ऐसा वैसा मत समझना, बहुत फ़ायदा करा सकता है। अब हम बात करने वाले हैं साइंस की। टर्म वन में ओवरऑल छः चैप्टर आएंगे, टर्म टू में सात चैप्टर आएंगे। टर्म वन में केमिस्ट्री के तीन चैप्टर आएंगे, chemical reaction equations, acid bases and salts, metals and non metals. Bio में मात्र एक चैप्टर आएगा, लाइफ प्रोसेस। फिजिक्स में दो चैप्टर आएंगे, human eye in colourful world and light reflection and refraction. अब यार ये जो केमिस्ट्री है ना, ये टर्म वन में सिक्सटीन मार्क्स कैरी करेगा, बायो में तुम्हें टेन मार्क्स कैरिंग मिलेगा और फिजिक्स में फोर्टीन मार्क्स का पेपर आएगा। तो इस तरह से ओवरऑल तुम्हारा चालीस मार्क्स का बनेगा, टेन तुम्हारा इंटरनल असेसमेंट के हो जाएंगे। अब यार ये जो केमिकल रिएक्शन वाला चैप्टर है ना, इसमें बेसिकली तुम्हें कौन सा रिएक्शंस यूज़ हो रहा है ऐसे टाइप के क्वेश्चन जनरली पूछ सकता है। एसिड बेसिस में तो अलग अलग टाइप की चीज़ें होती है, उसे कैसे प्रिपेयर किया जाता है, उसके यूजेस क्या क्या होता है, वो सब पूछेगा। एट लास्ट एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इसमें पूछता है वो है एसिड बेसिस की प्रॉपर्टीज़ वगैरह। मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में तो तुम्हें कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसमें सिर्फ तुम्हें रिएक्शंस कुछ याद करने, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ना है मेटल्स एंड नॉन मेटल्स का, और उसके बाद सिर्फ एक आयोनिक आयोनिक कंपाउंड वाला टॉपिक आएगा जो तुम कर सकते हो। बाकी जो भी ऑकरेंस वाला पार्ट था वो सब हट चुका है। लाइफ प्रोसेस में तुम्हें पूरा पढ़ना होगा, इसमें कोई भी रिडक्शन नहीं हुआ है। एंड ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है तुम्हारे पूरे साइंस का, जिसमें मेन प्रोसेसेस को बताया गया है, तो इसे तुमको अच्छे से करना होगा। एज यूजुअल लाइट में भी तुम्हें पूरा पढ़ना होगा। इसमें जो इमेज फॉर्मेशन रहता है, कहाँ पे कैसे इमेज फॉर्म हो रही है, कितने एंगल पे फॉर्म हो रही है, ये सब पूछता है, तो इसको अच्छे से कर लेना, क्योंकि वो आराम से ऑब्जेक्टिव फॉर्म में बनाने के लिए ईजी पड़ता है। Human eye and colourful world बहुत ईजी है, इसमें सिर्फ तुम्हें स्कैटरिंग डिस्पर्जन वगैरह पढ़ना है, बाकी सब जो मेन ह्यूमन आई वाला पार्ट था वो लास्ट ईयर रिमूव कर दिया गया था। अगर हम बात करते हैं टर्म टू की, तो यहाँ पर केमिस्ट्री और फिजिक्स के दो चैप्टर आएंगे, बायो से तीन चैप्टर आ रहा होगा। बेसिकली यार कार्बन कंपाउंड से तो लगभग हर एक चीज़ रिमूव थी लास्ट ईयर भी और इस साल भी, बस तुम्हें दो तीन चीज़ पढ़नी पड़ेगी। पीरियोडिक क्लासिफिकेशन वाले में तुम्हें जो न्यूलैंड ऑक्टेव था, डोबराइनर ट्राइड था, मेंडलीफ का पीरियोडिक टेबल था, उसको बहुत अच्छे से करना होगा। वैसे तो टर्म टू सब बड़े आंसर्स पे बेस्ड होंगे, तो तुम चैप्टर्स को समझ के कर सकते हो ओन वर्ड्स में। सेकंड टर्म में केमिस्ट्री दस मार्क्स कैरी करेगा। बायो में जो रिप्रोडक्शन चैप्टर है वो बिना इंपॉर्टेंस दिए तुम ऐसे ही पढ़ जाओगे, उसमें सबको इंटरेस्ट आता है यार, I know. And heredity वाला चैप्टर है, उसमें तो सिर्फ तुम्हें हेरिडिटी का पार्ट पढ़ना है, इवोल्यूशन वाला पार्ट CBSE ने हटा चुका है। आवर एनवायरनमेंट छोटा सा चैप्टर है, उसको देख लेना। तो इस तरीके से बायो में टर्म टू में अठारह मार्क्स कैरी कर रहा होगा। फिजिक्स में यार दो बड़े चैप्टर आएंगे, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिक इफेक्ट्स, ये दोनों एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। इसमें तुम्हें न्यूमेरिकल्स और जो भी डेरिवेशन है उसे अच्छे से करना होगा। इलेक्ट्रिसिटी की डेफिनेशन और फॉर्मूला तो ध्यान में ज़रूर रखना, कुछ ना कुछ पूछेगा ही। इसका ओवरऑल वेटेज बारह मार्क्स का है, तो ढिलाई मत देना, ध्यान से पढ़ना, फोड़ना, कहर मचा देना। ठीक, बात करते हैं अगर प्रैक्टिकल्स की, तो जनरली कुछ स्कूलों में ही लैब्स में करवाया जाता है प्रैक्टिस, नहीं तो शो करके सीधा कॉपी में नोट करवा देते हैं एंड वाई वाई लेते हैं। अब ये तो हो गया साइंस का। अब बात करते हैं एसएसटी की। अब यार इसमें दोनों टर्म्स 40 मार्क्स के आएंगे और दोनों टर्म्स में हर एक सब्जेक्ट को इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन मिला है 10-10 मार्क्स का। बाकी मार्क्स इंटरनल असेसमेंट के हैं। टर्म वन में हिस्ट्री के साइड से आएगा rise of nationalism in Europe. इसमें बेसिकली यार सबसे ज़्यादा डेट्स, नेम्स तुम्हें याद करने पड़ेंगे कि कब कहाँ क्या हुआ, किसने कैसे किया वगैरह वगैरह। जियो साइड से तीन चैप्टर शो कर रहा है बट आएंगे सिर्फ दो, resources and development and agriculture. हमारे चैनल पे दोनों का एक्सप्लेनेशन वन शॉट video जा चुका है, आप लोग देख सकते हो। एक आता है वाटर रिसोर्सेज जो सिर्फ तुम्हारे पीरियोडिक टेस्ट के लिए होता है, बोर्ड्स में ये सब नहीं आता। सिविक्स में भी दो चैप्टर आएंगे, पावर शेयरिंग, फेडरलिज्म, और इसके भी वीडियोस ऑलरेडी हमने चैनल पे ला दिए हैं वन शॉट वगैरह, तो तुम जाके देख सकते हो। बेसिकली पावर शेयरिंग में दोनों केस स्टडीज़ ढंग से कर लेना और फेडरलिज्म में तो कैसे प्रैक्टिस किया जाता है, क्या फीचर्स वगैरह, क्या नीड है, ये सब देख लेना, ये जनरली पूछ लेता है। इको साइड से तुमको दो चैप्टर देखने को मिल जाएगा, जिसमें एक है डेवलपमेंट जिसका वीडियो अपलोडेड है, एक है सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी जिसको मैं जल्दी ला रहा हूँ। बेसिकली इसमें सेक्टर्स के बारे में पूछेगा, जीडीपी क्या होता है, इकोनॉमी क्या होती है, डेवलपमेंट कैसे होता है, उसकी नीड क्या है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, ये सब जनरली पूछ सकता है, ये सब अच्छे से कर लेना। अच्छा एक बात और, जो भी चैप्टर डिलीटेड है उनसे मैप ज़रूर पूछ सकता है। जैसे वाटर रिसोर्सेज वाला डिलीटेड है तो उसमें से मैप आने के बहुत सारे चांसेस है क्योंकि CBSE ने उसको सर्कुलर में डाल रखा है, वो तुम नीचे डिस्क्रिप्शन में जो सर्कुलर है उसे देख लेना। अब टर्म टू में भी दो चैप्टर हिस्ट्री से आएंगे। पहला most important nationalism in India, जिससे भर भर के क्वेश्चंस बनते हैं, एंड यहाँ दो चैप्टर दिया हुआ है, making of global world and age of industrialisation. तो इसमें से तुम्हारे स्कूल वाले सेलेक्ट करेंगे कि इसको पीरियोडिक टेस्ट में इंक्लूड करना है। दोनों में से कोई एक ही करवाया जाएगा एंड दोनों में से कोई भी तुम्हारे बोर्ड्स में नहीं आएगा, सिर्फ नेशनलिज्म इन इंडिया आएगा। ठीक, अगेन यार नेशनलिज्म में बहुत कंटेंट है तो ध्यान से हर एक चीज़ को करना। और बेसिकली तुम्हारे इंडिया के पास टाइम से रिलेटेड है, शायद पहले एट्थ क्लास वगैरह में तुमने थोड़ा बहुत इसके बारे में पढ़ा हो रहा होगा, I don't know, ठीक है, हमें तो पढ़ाया गया था ना। जियो में तीन चैप्टर दिए हुए हैं टर्म टू के लिए। दो चैप्टर है manufacturing industry and lifelines of national economy, जो बेसिकली तुम्हें करना है। ये जो मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्सेज है ये सिर्फ पीरियोडिक टेस्ट के लिए बना है, ये बोर्ड में नहीं आएगा। देखो यार लाइफ लाइन्स में मेनली ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन के बारे में बताया गया है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में वही इंडस्ट्री मटेरियल्स वगैरह सब है। देखो ऐसा है ना, ऑब्जेक्टिव में तुम्हें पूरी बुक का एक एक लाइन पढ़ना होगा, बट सब्जेक्टिव में लेक्चर समझने से तुम ओन वर्ड्स में लिख सकते हो। सिविक्स और इको में दो दो चैप्टर आएगा लास्ट में भी, एंड सिविक्स में पॉलिटिकल पार्टीज़ का वीडियो जल्दी आ रहा है तो subscribe to get it. And outcomes of democracy छोटा सा चैप्टर है, ईजी है। इसमें तीन गवर्नमेंट के बारे में बेसिकली बताया गया, अकाउंटेबल, लेजिस्लेटिव एंड रिस्पॉन्सिव, जिससे मोस्टली क्वेश्चंस बनते ही हैं, तो ध्यान से कर लेना।
और मैं ऐसा नहीं कह रहा कि इससे पढ़ने से हो जाएगा, सब कुछ पढ़ना पड़ेगा यार। मैं सिर्फ तुम्हें इंपॉर्टेंट बातें बता रहा हूँ जो आ सकते हैं। मनी एंड क्रेडिट में तो पैसा ही पैसा है, मुझे पता है तुम उस चैप्टर को फोड़ के रख दोगे। एंड ग्लोबलाइजेशन में फॉरेन ट्रेड वगैरह के बारे में बताया गया है, तो अच्छे से कर लेना, ठीक। तो यही था तुम्हारा course for 1 and 2 terms. मैंने एक एक चीज़ तुम्हें बता दिया है। एंड यार इंग्लिश और हिंदी, इसकी तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ये लैंग्वेज सब्जेक्ट है, इसमें मेनली ऑथर का नाम याद कर लेना, ऑब्जेक्टिव के लिए सब्जेक्टिव के लिए स्टोरी पढ़ लेना। ऑब्वियसली इस चैनल पे तुम्हें पूरे ऑलरेडी अपलोडेड मिलेगी, प्लेलिस्ट बनी हुई है, जाके हर एक चीज़ को तुम चेकआउट कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। तो बस यार आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। इस चैनल पे तुम्हें हर एक लेक्चर मिलने वाला है। Thanks for watching. और सभी सर्कुलर के पीडीएफ के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए, जाते जाते चेकआउट कर लेना। Good bye.